तुछ रंग प्यार के रहे देदी देख आईश ने बताया वो अच्छानक कैसे क्यों चला गया छोड़िये न बाबा पुरानी बात है कोई फर्क नहीं पड़ता रीजन तो पता होना चाहिए न ताकि उस रीजन को दूर किया जा सके अरना क्या बरोसा फिर भाग जाए वैसे ही तुमारे और शोना के बीच में इतना कुछ उपर नीचे हो रहा है उसका असर बच्चे पे नहीं पढ़ना चीए वो उसको क्या परिशानी है उसको समझो उसको टाइम दो पर ऐसा नहों कि कहीं चीजे हाथ से निकल जाए एक दम से तुपड बैनी तुम हो यो नो घर में सब कितने परिशान थे पर तुम अपने दादादारी के घर इतने लेट की पहुचे मेरे पास पैसे नहीं थे ना अनना बस लेके जल्दी चले जाता इसलिब वॉकिंग करते गया फिर बहुत टायर्ड हो गया था इसलिब पाक में चले गया तुम्हें अपने दादू का एड्रेस और पर्स नंबर भी पता है या बहुत एजी है बट नो मनी सो पाक में ही बैठा था दिन भर तुम तो कुछ घर से खा पाक में पबलिक वाटर होता है ना वो पी लिया और फिर अपाइप में जाके बैढ़ गया तुम तब बहुत स्मार्ट हो पर सॉरी कि मैंने तुम्हारे साथ पहले बात बैड बियेव किया और आज सम्प्रेंज और आज से मैं अच्छे से बीव करूँगी तेख बिटा तेरे हाथ में जो है तु कर रहा है ना यार और रही बात सोहा की हलाकि कुछ सालों तक वो तुसे तूर रही लेकिन पच्छमन से वो जानते हैं कि तु उसका पिता है वो सुनाक्षे के साथ रही ना और जब तू उससे मिला तो उसकी जिन्दगी में पिता की कम ही पूरी कर दी लेकिन हाईक्र उसके लिए तुमारी दुनिया एक्दम नहीं है बेटा उसका पिता था यार उसे तुमारे बारे में कुछ पता ही नहीं जितना मुश्किल तुम्हारे लिए है न उतनी ही मुश्किल उसके लिए भी है और एक बात याद रखो यह आयूस सिर्फ तुम्हारा ही नहीं है बेटा उस सुनाक्षी का भी बेटा है तो कुछ आदत हैं, तुम्हारी जैसे होंगी, तो कुछ आदत हैं उसके जैसे भी होंगी, आई उसको समझने के लिए तुम्हें सुनाक्षी को समझना होगा, इसके लिए तुम दोनों का आपस में जोनना होगा, कभी तुम अपने बेटे को अपने आप से जोड़ पाओगे हाँ, मैं नेगेटिव बातें कर रहा हूँ, लेकिन यह कोई सपना नहीं था यह रियालिटी हो सकती थी, सुनापशी अमिन, तुमने सोचा कि हमने उस प्रॉब्लम को सॉल्ब किया क्या वो क्यों घर छोड़ के गया था तुम जानती हो, वो हमारी केर, हमारे प्यार के लिए वापस नहीं आया वो सिर्फ इसलिए वापस आया क्योंकि वो अपनी मज़य से अपने बूड़े दादा दादी को और प्रॉब्म नहीं देना अचाता था कि उसना खुद का है मुझ से कौन है यार अभी है हम भी दो पड़े, किसके मेसेजर दाते हैं सेल्फी में एक प्रिंसेस है वो तो है अग प्रिंसेस के पीछे है रामु काक काका उसे बलो क्लीनिंग टाइम और उसे क्लियर करो तुमारी तस्वीर इसके बिनाई खुख सुरुद रखती है वाद थेल इस? हम? यह कैसा मेसेज अलीन? ऐसे मेसेज बहिते है तुमारे फैंस? विक्की ब्लॉक करो ज़ुझ ज़ुद दुमारे निकाल तू विक्की फैंसे हैं कुछ भी बोलते हैं वायू वर्यू रिएंग हाँ? अच्छा अच्छा तेरा रियक्शन क्या हता अगर हमारी फोटोस मैं कुई तुम पे कॉमेंट करता कि श्चानता भाई को इस फोटो के बीच में से निकालतो हो तब देखता मैं कितना कूल रहती तुम और कैसे दूसरों को मुस्कुरा के अंटल करती है इसे ब्लॉक तुम क्या यार मैं प्लॉक करता हूं से तुम क्या यार मैं इब्लॉक करता है या विक्या इसो क्या इसो के वो मेरी है ज्यादा दिन दूर नहीं रहने तुम झाल झाल माई चान, माई कुईन, तुम सिर्फ मेरी हो, और हमीशा मेरी ही रहोगी। सारी गवती सुनाक्षी की नहीं हो सकती। हमने भी कुछ गलतियां की हैं ना, चोटी मोटी गलतियां जो मिलकर इतना परेशान हो गया कि घर चोड़के चला गया अगर अगर वो सच में किसी एक बात से परेशान होता तो मेरे पास आता में उसका बाप हूँ। तेरे पास आता तूस की दाती है। क्योंकि नहीं, वो हम सबसे परेशान था। यादे तुन्हें उसको खाना खिलाने के लिए उसे जबरदस्ती की थी। वो थोड़ा सहम गया था माँ। अब हमें इन चोटी-चोटी बातोंगा थोड़ा ध्यान अखना होगा। तुझे ना अपने प्यार करने के तरीके में थोड़ा सा बदलाव लाना होगा। थोड़ा सा। जैसे तू सुहाना के लिए उसकी पसंद का खाना मनाती है न। वो जो करना चाहती है उसे करने देती है न। वैसे ही आयुष को भी थोड़ा इस घर को समझने का, इस घर को अपनाने का वक्त दे. तेरी ये गोल-मोल बाते मेरी समझ के बाहर है, दीफ. अगर तुझे लगता है कि ऐसा करने से आयुष खुश होगा, तो मैं वही करूगी चुद तु मुझे कहता है. मुझे मेरा नाम नहीं चेंज करना, आउंटी. ये बट स्पेशल है. हम्, तो नहीं चेंज करेंगे. मेरी मम्मा ने रखा था, आयुष माल, मेरे बाबा ने इसका मीनिंग बताया था. इसका मतलब है, बलेसिंग. मेरे मममा ने ब्लेसिंग में उजे एन नाम दिया इसलिए में या नाम चेह नहीं करूँगा पर दादी पंदी जी से बात कर देथी कियो मेरा नाम चेंज कर देंगी आयुष्मान से वेद देखेत रखना चाहती है मुझे वो नहीं पसंद मैं तो आयुष्मानूँ वेद नाए मैं प्रामिस करती हूँ ना दुम्या तुम्हाया नाम हमेशा आयुष्मान रहेगा ओके कभी चेंज नहीं दुम्या अपनी मुमा को ट्रस्स करते हूँ ना सुराक्षी, लॉयर का फोन आया था पूछ रहा था कि आयुष्मान के लिए जो दॉक्मेंट्स दिये थे वो रेड़ी हुए या नहीं देव, इतने मुश्किल से आयुष्माने हमारे साथ अपनी दिल की बाद शेयर की उसने बताया था हमें कि वो घर छोड़के क्यों चला गया था क्योंकि माँ चाहरी थी कि आयुष्मान से उसका नाम बेदिक्षित रखे तेव, प्लीज मैं यह नहीं नहीं दिने वाली, प्लीज, मैं माँ से जाके बात करती हूँ अभी सुराक्षी, मैं लॉयर को होल पर रखता हूँ, लेकिन मां से बात मुझे करने दो तेव, मां अभी-बी मंदर से आई है, मैं जाके बात कर रही हूँ उनसे, ओके, बाई बढ़ी आसानी से सारा, सारा हिल्जा मुझों के लिए पर लगा दिया तो नहीं खयर, मैं मनती हूँ क्य मैं उसका नाम बदल रही हूँ, और ये भी मांती हूँ क्य मैं गलत नहीं हूँ पिछा-ई, ज़रूरी है उसके लिए जब उप-नाम बदल रहा है, वर्मा से दिक्शिद हो रहा है, तो नाम भी बदल जाने दो ना ये नया नाम उसे जिन्दगी में आगे बढ़ने के लिए मदद ही करेगा माँ वो सबसे पहले तो इस बात से परिशान है कि उसके माता पिता के नाम के जगा देवर मेरा नाम होगा और आपने एक भार भी एक भार भी देवर मुझसे पूछना सही नहीं समझा और आपने हमेशा इंकरज किया मुझे कि मैं उससे अपना बना कर उसके बारे में सूचूँ तो आज मैं उसकी मा के हक से बोलते हूं कि उसका नाम नहीं बदलेगा और आप ऐसा कुछ भी नहीं करेगी जो मेरे बच्चों को हूट करे इसका नाम आईश्मन है और हमेशा रहगा प्रॉफ्यूम की बॉटल तो मैं कभी कोजी नहीं छोड़ती चब पिल कहा गई आप मैं लोड़क भी माताम पिल अल Smet चल्यूम्न है अमने फावी करेगी को आपेष्यूम्न है अमने लोड़क़्रॉक्त खरिट लोड़क्त थाल अल्यूम्न भुम्न मैंने दर्वाज़ा तो बन किया था वो क्या रहे मेरे साथ आप दोनों दोस्त होगे है सुहना बेडा तुम तो बड़े प्यारे लग रहे हो बस ऐसे ही अच्छे बच्चों की तरह रहना अपने पेरेंट्स की तरह तांकियो अंकिल सीकिया जी जी ऐसे बलड के रिष्टे अपनी तरफ कुल करने में लगें इनका पस चले न तो सुहना को भी अपना मेक कर ले और आयोश हमेशा बड़ों की सारी बाते मानना कोई शरारत मत करना बानता हूं कि सब लोग वहां नय हैं लेकिन बेटा तुम्हारे अपने हैं वो हो सकता है कि जैसे तुम चाहो वैसा सब कुछ वहां नहों लेकिन एक बात याद रखना बेटा सब तुमसे बहुत प्यार करते हैं इसलिए सबसे बहुत अच्छे से और इज़त से पेश आना. प्रोमिस दादू, मैं सबकी बाद मानूगा. सुवाना बेटा, अच्छा लगा, आज आप आएं, फोन पे. थांक यू, बाई दादू. मुझे लग रहा है कि आयूश्क अपनी फैमिली के साथ अभी भी अटेजमेंट है. और उसको देख्के ऐसे लग रहा है कि आप लोगों से जादा उसे उनसे टाप करके हैप्पीनेस मिलती है. कोई बात नहीं भावी. धीरे धीरे ये सब कुछ ठीक हो जाएगा. प्रक्षाबंदर में बहुत ताकद होती है ना? हुँ. कलिस्तियोहार के दिन, आयूश्क हमारे परिवार के साथ एक अटूट रिष्टी में बंद जाएगा. मा, बात फोन की नहीं है ना? बात यह है कि देव और मैंने एक डिसिशन नहीं थे. कि हम सुहा को फोन नहीं देंगे. राखी एक त्योहार है, मा. एक बहन दिल से मानती है और फिर राखी बानती है. फिर प्रातना करती है. ऐसे नहीं नहीं हमा कि लालज दे के कुछ किया जाता है. लालज? तुम्हारी पीडी को यह लग सकता है. पर हम लोग तो भाई, रिष्टे निभाने के लिए, जिस भी हद तक जाना पड़े, जो कुछ भी करना पड़े, करते हैं. अरे, हैसे ही बच्चों को संभाला हैं हमने, ऐसे ही बाते मनवाई हैं. या तो उनके मन की कर दो, या फिर… तो आजकल की बच्चे वह संभलते हैं हैं, खुदे इतने डरे हुए हुथे बच्चों से हम लोग डरते नहीं हैं कि क्या सोचेंगे, उनके मन पे क्या बीटि होगी, ये, वो… यसे आप सोचते हों। देख, आज तो हार का देन है ना, आज बस हमें यह ध्यान में रखना है कि हम कैसे खुछ रहे हैं और दूसरों को कैसे खुछ रखे लो जी आ गई आज की चीव गेस अरी? कुछ दंग प्यार के लो मेरा बच्चा मेरा बच्चा यह अपाता सबज़ जकती हो, देख न, रिया भी साथ समंदर पार वीडियो परी बातचीत होती है और नेहा यहां इतने नस्दीक हो कर भी आती ही नहीं बिल्कुल नेहा आरी है? नहीं, वो नहीं आपाएंगी वोना उनकी ससुराद में पूरी फैमिली कटा हुई है बट उनोंहें राखी पजवाई है यह क्यूट बॉय अकेले-अकेले बॉय के सिफ बाते सुन रहे है तुछ बोलेगा नहीं मैं तुम तुम से भी जादा स्वीट हो यह तुमारी वा के तरफ से सबसे फास्ट गिफ्ट लो? लो? क्या दुमारी थेए क्यूट हर मैं भोले आजा चुलो, आप आयूश्की भी बारे, आज़ी नौ? मझे वश्रूम जाना है सोह, सोह मम्य पापा सबसे ज़्यादा किस से प्यार करते हैं? अपनी प्रिंसेस से ना? देखो, आप आयूश्को राखी बांदो या ना बांदो उसे कोई फर्क नहीं बढ़ता इन सब चीज़ों से बस रिष्टे थोड़े और स्ट्रॉंग होते हैं लेकिन वो आपका भाई है और हमेशा रहेगा उससे कुछ नहीं बदलने वाला षड़ टखो अप सुब होते हैं आपकी कोई भी चीज उससे दी थी नहीं दीती, ना? शुब और रायूश्को आपके हिससे का प्यार नहीं मिलने वाला उनको उनकी हिससे का प्यार मिलने वाला आप से हमेशा उतना ही प्यार करते रहेंगे जितना हमेशा से करते आये, और बताओ, अश्कु राकी बांदोगे या नहीं बांदोगे? मैंने बोला था ना उसे राकी मनमाना, अब वो तिरा भाई बन गया, देखो सब तुना ईटेंशन दे रहे हैं, चीया? तुम्ये आयेश को से किया और थे रहा है, चाहिए और लोलाथ बन गया? मुद्द, वो अइस सब साइत ती तुम्या थे जब आज कर घचीवंट थि जाते हैं किया जाते हैं। शाइद आयुष का पहला कदम था हमारी तरफ। राखी बांदने का यह मतलब नहीं कि तुम दक्षद बन जाओ। यह बस फैमिली फोटो ही है। तुम आयुषमान बर्मा ही रहोगे। मैं तो हैरान हूँ सचमे भाभी इस पात से कि सोहा ने आयुष को राखी बांधी पर उसे इस परिवार का हिस्सा नहीं माना। और सुनाक्षी ने भी सोहा को समझाने की जरूरत ही नहीं समझे। बस यह कह दिया कि सोहा इसे नहीं कहते। देखिए इसका एक ही तरीका है भाभी जो पंडिजी ने सुझाया है न वैसे मुझे करना पड़ेगा। लो यह कपड़े पहनो चलो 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 क्यों हम कही जा रहे हैं। नहीं जा नहीं रहे हैं बिटा। मैं तुम्हारे लिए नामकरण की पूझा रखवाई है मैंने। चलो कपर पड़े। नहीं। मैंने सोना अंटी से कहा था कि मुझे मेरा नाम चेह नहीं करना। उन्होंने मुझे प्रॉमेस भी किया था। अब अब सोना अंटी को फोन करो ना। बिटा। मैं तुम्हारी दादी होना। खर की बड़ी होना मैं जानती हूँ यह तेरे लिए बहुत अच्छा है। अपनी दादी के बात माने का ना। चल कपड़े बदाल। नाम, यह अच्छा नहीं है। आप मेरे दादी नहीं हो। मुंचे आपकी बात नहीं सुननी। आयश, जब तुम अपने दादा दादी से बात ही कर रहे थे ना। तो मैंने तुम्हारी बात सुनी थी। कि अब यही तुम्हारा नया घर है। हम सब तुम्हारे अपने हैं। तुम्हें हमारी बात सुननी होगी। थोड़ा सा बदलाव लाना होगा। कहाना यह सब तुम्हारे दादा ने तुमसे। अब बताओ, अगर उन्हें पता चलेगा कि तुम हमारी बात सुननी है।